फ्रांस में 17 साल के लड़के की मौत के बाद कटरपनतियो ने हंगामा वचा दिया फ्रांस ये कई शहरों को जला दिया बताया जारा कि दंगाईयों में सबसे ज़ादा संख्या मुस्लिम शरार्थियों की थी मुस्लिम शरार्थी फ्रांस के गले की हड्डी बन गये यह सवाल इसलिए क्योंकि एक वीडियो वारल हो रहा और उस वीडियो को लेकर भारत को भी चेतामी दी गई है। का भी जुक्र किया फलस्तीन के मौलाना अबू तकी अलदिन अलदारी का ये वीडियो 12 मार्श 2019 का बताया जा रहा है जिसमें वो अल-अक्सा मस्जिद में मुसल्मानों को संबोधत कर रहे हैं और एक तरह से यूरोप को धंका रहे हैं उनका कहना था कि जर्मनी और फ्रांस क के लोग बूढे होने लगे हैं वहां के यूवा विवाह को जरूरी नहीं मानते हैं यहां के यूवा मुसल्मानों से अलग विवाह से कन्नी काटने लगे हैं इतना ही नहीं इस वीडियो में उन्हें ये कहते हैं सुना जा सकता है ऐसा कहा गया है कि साल 2050 तक फ्रांस में बस के लिए जिहाद के जरिये पश्चमी देशों के लोगों तक इसलाम को ले कर आए जब लोगों को इसलाम का सही रूप उसकी दया उसका निर्देश और रोश्टी दिखेगी वो अपने आप ही इसलाम अपना लेंगे इसके बाद उन्होंने आगे कहा सिर्फ 400 साल ही हुए भी पूरवदेश और काक्षेस भी इसलामिक शासन के तहत थे फिरौर क्या चाहिए सन 1644 तक चीन पर भी मुस्लिम मंगोलों का रास था सन 1526 में हंगरी को जीता और उसके बाद 1586 तक भारत में भी इसलाम रास था अब बात करते उस वीडियो की जिसे लेकर भारत को मेजर सुरेंद्र पुनिया ने शेयर किया है जानकारी के बता दे कि मेजर सुरेंद्र पुनिया विशिष्ट सेवा मेडल एक अंतराच्टी पुरसकार विजेता खिलाडी लिमका बुक रिकॉर्ड धारक चिकसक भारती सेना के पूर विशेस बलादिकारी और सोल्जियो थ करते भी लिखा ये रिपब्लिक स्कॉयर पेरिस है शडार्थियों ने फ्रांसी सी समाज को कुचल डाला फ्रांस ने आत्म समर पड़ कर दिया है उन्होंने आगे लिखा हिंदुस्तानी भाई बहनों आप एक न रहें तो यहां भी ऐसा ही होगा मेजर पुनिया के मताबिक किस वीडियो में दिख रहें लोग मुस्लिम शडार्थी हैं युन्होंने फ्रांस में हिंसा को इंजाम दिया और पेरिस के रिपब्लिक स्कॉयर पर खुशी से उचल रहे हैं फिलाल फ्रांस के हालात और मेजर की चेताउनी पर आपकी क्या राहे है हमें कमेंट बॉक्स प किनाम